नमस्कार, मैं दीपक कुमार। फिल्म अभिनेत्री kangana ranaut का एक बयान तूल पकड़ता जा रहा है। उन्होंने एक बयान में कहा था कि मुंबई एलओसी जैसा लगने लगा है। इस बयान के बाद कई सेलेब्स ने उनका विरोध किया था। अब उन सेलेब्स पर kangana ranaut ने पलटवार किया है। उन्होंने एक ट्वीट में लिखा है, मैं देख रही हूं कि कई लोग मुंबई मुझे वापस ना आने की धमकी दे रहे हैं, इसलिए मैंने तय किया है कि 9 सितंबर को मैं मुंबई आऊंगी। मैं मुंबई एयरपोर्ट पर पहुंचकर टाइम पोस्ट करूंगी। किसी के बाप में हिम्मत है तो रोक सके तो रोक ले। दूसरी ओर शिवसेना के नेता संजय राउत ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है, मैं उनके ट्वीट पर कुछ नहीं कहूंगा और न ही उन जैसी भाषा का इस्तेमाल करूंगा। मैं महिला का सम्मान करता हूं। कंगना ने मुंबई पुलिस का अपमान किया है। पुलिस को लेकर जो टिप्पणी की थी वह गलत है। जिस तरह की बातें सामने आ रही है ये तो लगता है मेंटल केस है। दरअसल kangana ranaut ने बीते दिन एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि वो bollywood ड्रग लिंक के बारे में जानती है और वो एनसीबी को इस बारे में कुछ बता सकती है, बशर्ते उन्हें सुरक्षा दी जाए। कंगना की इस ट्वीट पर बीजेपी नेता राम कदम ने महाराष्ट्र सरकार पर सवाल उठाया था। पर कंगना ने जवाब दिया था कि वो सेंटर या हिमाचल प्रदेश में अपनी सुरक्षा चाहती है, उन्हें मुंबई पुलिस से डर लगता है। इस बयान के बाद शिवसेना नेता संजय राउत ने कहा था कि अगर उन्हें इतना ही डर लगता है तो वो मुंबई वापस न आए। इस बयान के बाद ही कंगना ने फिर ट्वीट किया था कि वो मुंबई को अब एलओसी जैसा फील करने लगी है। आपको बता दें, kangana ranaut ने जो मुंबई को लेकर ट्वीट किया था उसमें कई सेलेब्स ने नाराज़गी जताई है। नाराज़गी जताने वालों में रेणुका शहाणे, फराह खान, सोनू सूद, रितेश देशमुख शामिल हैं। इन्होंने ट्वीट कर मुंबई के प्रति प्यार का इजहार किया है। तो आपको क्या लगता है कंगना के इस ट्वीट के बाद जो उन्होंने मुंबई को लेकर दिया है? आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और बेल प्रेस ज़रूर करें। आप ऐसे ही bollywood की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए bollywood news hub आप देखते रहें। नमस्कार।